अलो फ्रेंट्स गुडिवनिंग टू ओल स्वागत आप सबका अपने यूट्यूब चैनल जॉबस अप्डेट पॉइंट पे तो जबू इनुवसिटी के प्रैक्टिकल टेस्ट के लिए अल्रीड दो लेक्चर में अल्रीड डाल दिये हैं आज जो है थर्ड लेक्चर है और सब के अगर को प्रेजंटेशन बनानेके लिए कभी बोला जाए तो वह पावरपॉ के एक file जो है हमने create कर ली है और file की बात करें तो पहले number ही देखिए किस तरह से आपको desktop पे मेरे interface जो आप देख पा रहे हैं इस पर two box दिख रहे हैं click to add title click to add subtitle तो title में भी add कर सकते हैं subtitle भी add कर सकते हैं आप चाहें तो subtitle के अंदर भी title add कर सकते हैं पूरा का पूरा जो है आज इस video के बादे हमसे आपको बताऊंगा सबसे important basic चीजे कुछ याद कर लेते हैं यहाँ पर जो आपको यहाँ पर दिख रहे हैं one number and दूसरी slide आपको बनानी होगी right click करके blank area यहाँ पर new पर click कर लेजी second slide आपकी बन जाएगी तो यहाँ पर जो sheets होती है इसको slides कहा जाता है उसी के साथ में आपको अरड़ी बताया था है word में जो है pages रहते हैं sheets रहती है अगर excel की बात करें spreadsheets होती है तो different जो है चीजों के नाम से ने जाना जाता है but presentation के लिए powerpoint को ही जो है जाना जाता और presentations जो है powerpoint पे ही बनाए जाती है चलिए start करते हैं आज के session को so सबसे पहली बात important जो यहां पर मैं आप सबको बताना चाहूंगा वो है आपके powerpoint में कुछ effects कुछ animations जिसकी मदद से आप जो है presentation बना सकते हैं एक छोटी सी presentation आपके सामने बना कर रखता हूं तो चलिए सबसे पहले मैं थोड़ा सा background को अच्छी से ले लेता हूं तो मैं क्या करूंगा design में जाओंगा design में जाके आप देखिए यहां पे background आपको बहुत अच्छी दिखेंगी जिस पे आप अपनी presentation के लिए एक जे वली theme जो है select कर लिए इसके उपर जो है मैं ppt बनाओंगा चलिए यहां पे लिख लेते हैं जम university of jamu को का काम कर रहे तो university of jamu के बारे में ही लिख लेते हैं तो university of jamu की जो है मैंने heading बना दिया यहां पे अब इसको जो है आप अपने accordingly adjust कर सकते हैं drag and drop करके चलिए university of jamu थ particular font को select करिए home पे जाईए यहां पे आपको जो है color दिख जाएगा उसको color दे दीजी चलिए मैंने color दे दिया और इसकी alignment जो है मैं center कर दूँगा control E से और underline कैसे करते है control U जो है shortcut की रहता है underline के लिए चलिए university of jamu आपको दिख गया अब मैं यहां पे लिखूँगा practical test of junior assistant चलिए अब इसकी alignment देखिए right है तो मैं alignment को center के लिए control E करूँगा इससे alignment मेरी जो है center हो जाएगी चलिए font को ऐसे ही रहने देते हैं practical test for junior assistant इस पर कोई भी जो है color वगरे नहीं फिल करते हैं और यहां पर थोड़ा सा अपने चैनल का नाम दे देता हूं में jobs update point तो चलिए आप लोग इस पर वीडियो देख रहे हैं उस चैनल का नाम है jobs update point जिन जिन ने follow subscribe नहीं करते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं और मैं अपना Instagram account का भी यहां पर दिखा देता हूं JK jobs update point चलिए यहां पर भी आप मुझे follow कर सकते हैं Facebook की बात करूं मैं Facebook में भी आप मुझे JK youth view नाम का group है वहां पर follow कर सकते हैं मुझे personal अगर आप follow करना चाहते हैं तो मेरे account है sager underscore rena चलिए इस पर भी आप मुझे जो है मेरे Instagram account में follow कर स सकते हैं चलिए अब little bit ppt बन गई एक slide बन गई हमारी अब चलते हैं अपनी दूसरी slide की तरफ तो यानि आपको little bit पता चल गया कि किस तरह से अब यहां पर second slide में हम लोग आते हैं और second slide में यहां पर लिखते हैं यहां पर भी University of Jammu ही लिख लेते हैं यहां पर लिख देते हैं और मैं यहां लिख देता हूँ स्टेज यूनियर असिस्टेंट के ठीक है स्टेज आफ बॉड़ी में लिख लेता हूँ स्टेज वन स्टेज टू एंड स्टेज त्री चलिए तीन स्टेज मैंने यहां पर लिख दी आप इसको देखिए मैं क्या कर रहा हूँ आप देखिए effect देने जा रहा हूँ जो कि एक important point है आप लोगों को ध्यान रखना है इसको select कर लिजिए जितने particular area को आप effect देना चाहते हैं और select करने के बाद आप चले जाए डिजाइन में animation में चले जाएए animation में जाने के बाद आपको यहां पर कुछ animations दिखेंगी देखिए अगर आप by first level paragraph करेंगे तो इस तरह से जो है आपको PPT present करते समय दिखेगा step by step जो है एक एक word जो आपने line लिखी होगी वो आएगी अगर आप करते हैं white में by first level तो first level में speedily जो है आप द देना चाहते हैं तो इस तरह से जो है आपका effect आएगा from bottom to up तो इस तरह से effects जो है आप देपाएंगे चली मैं flying का effect यहां पर दे देता हूं ठीक है तो next चलते हैं third number पे third slide बनाते हैं अब तो जहें दो effects आपको मैंने दिखा दिये अब यहां पे मैं heading को जो है card देता हूं य चलिए यहां पे हम एक image insert करते हैं insert में जाए इंसर्ट में जाने के बाद image के लिए क्लिए क्लिपार्ट में जाए पिक्चर पे तब अगर आपके system में को image है वह डालना चाहते हैं clipart में by default कुछ images जो है आपको दिख जाती है उन images को जो है आप लगा सकते हैं चलिए animal की image ज अब इन दोनों को I am effect देना चाहाँ गा क्LICK करिए animation में जाए animation में जाने के बाद custom animation में जाने के बाद आप effect जो हैं इसाउप ईनको देपाएंगे किस तरह से effect देना चाहें उस तरह से आप देपाएंगे अब obviously कि मैं एक लाइन और rabbit लिया तो obviously शिकार ही करवाओ यहाँ पर सबसे पहले किसको ब omega आते हैं सबसे पहले rabbit को बगाते हैं rabbit में click करिए add effect आपपको यहांपर दिख रहा है this add effect कैसे आया है animation में जाने के बाद custom animation में जाना है add effect में click करिये चलिए, add effect में click करने के बाद, आपको motion path दिखेगा, उस पे आप कुछ भी कर लिजिए, drag custom path कर लिजिए, और यहां से curve कर लिजिए, चलिए इसको drag करते हैं, यहां पर पहले जाएगा, rabbit फिर यहां से यहां से यहां बागेगा, फिर यहां से यहां से यहां से यहां बगाते है फिर बिल्कुल endly यहां पर खतम कर देते हैं, चलिए, हो गया, अब क्या करेंगे, हम line को भी उसी तरह से, माप किजिए, tiger है, tiger को भी उसी तरह से जो है, हम effect देंगे, click कर लिजिए, add effect में जाएगे, अब tiger तो obviously rabbit के पीछे ही जाएगा, शिकार करने के लिए, चलिए फिर इ दोनों effects को हम play करके देख लेते हैं, देखिए, यहां पर rabbit यहां से भागता हो, यहां पर, then उसके बाद, tiger आपका आते हो, बिल्कुल rabbit के साथ, तो इस तरह से भी जो है, आप effects दे सकते हैं, बहुत से effect है, हालाती आप यहां पर देख लिजिए, number of effect यहां पर आपको यह तमाम effects जो है, आप अपने ppt में दे सकते हैं, अगर आपको examiner ने ppt बनाने के लिए कहा है, उससे examiner को जे लगेगा, कि आप लोगों को कुछ जादा बेटर अच्छे से knowledge है, तभी आप effects दे पा रहे हैं, तो मैं आपको बताना चाहूंगा, उस पर भी आपके positive point जो है, वो count किये जाएंगे, चलिए, so, jobs update point लिख लिए, अब देखिए इसको कैसे effect दे रहा हूंए, select करना है, same animation में जाना है, animation के बाद, custom animation में जाने के बाद यह आ जाएगा, इस custom effects को आप लोग दीजिए, कोई भी effect दीजिए, सभी effect ही effect है, तो मैं यहां से कुछ और effect देता हू जो round में घुमेगा, देखिए, this is effect, यह हम effect जो है, दे सकते हैं, उसी के साथ में कुछ और effect देते हैं, एक ही हुआ है, फिलाल अभी तो, चलिए, मैं क्या करता हूँ, इसको growth shrink का effect देता हूँ, तो देखिए, इस तरह से effect आप दे सकते हैं, by the use of powerpoint presentation, चलिए, कुछ और effect दे देखिए, diamond effect देते हैं, तो देखिए, यहां पर diamond effect जो है, यहां पर मैंने दे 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 तीनों effects जो है, आप साबके सामने हैं, इस तरह से जो है, आप powerpoint में effect दे सकते हैं, चलिए, बहुत बढ़िया, अभी हम लोग क्या करेंगे, next मैं आपको little bit कुछ और चीज़े बताने की कोशिश करूँगा, यहां से जो है, आप slide को orientation जब portrait भी कर सकते हैं, समझें, मैंने आपको orientation और portrait का मतलब जो है, कल समझाया था, I hope आप लोगों को याद हुआ होगा, जिस उसको याद है, तो orientation को एक line में answer बताईए, एक word में answer बताईए, orientation का, और landscape क्या होती है, और portrait क्या ह होता है, इनका comment करके वीडियो के बता जिजएगा, मुझे पता चल जाएगा कि आप लोगों ने जो है, कल की वीडियो मेरी देख रखिए, तो fonts के बारे में आपको पता है, color के बारे में पता है, तो PowerPoint presentation का conclusion करना जा रहा हूँ कि आप लोग यहां पे animation से सकते हैं, आपने accordingly, जो है, पूरे चीज़े जो है, रिजस्ट कर सकते हैं, मैं आपको छोटी से example देना चाहूँगा, हम लोग जब बचपन में महाभारत जब कुछ भी देखा करते थे, तो दोनों तरफ से जब तीर चलते थे, वो automatic एक जगा पर जाके टकराते थे, तो उस तरह के effects भी जो है, वो दिये जाते हैं, आप cartoons देखते हैं, animations देखते हैं, वो भी जो है, powerpoint presentation की मदद से दी जाते हैं, उसी के साथ में design में मैं आपको बता दिया कि इस तरह से designs जो है, आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, insert जो है as a work करे का toolbox आपके लिए, जिसमें आपको void art, header, footer, text, सब कुछ shapes सब कुछ available रहेगा, home से आप formatting tool bar की help ले सकते हैं, इस पर multiple tool bars जो है आप लोगों के लिए रहते हैं, हालाती में tool bars पे जादा नहीं बताऊंगा, तूंकि already मैंने 2 lectures में tool box के बारे में काफी जादा आपको बता रखा है, तो इस तरह से जो है powerpoint presentation जो है present कर सकते हैं, देखिए यहाँ पे आपको और भी कुछ options दिख रहे हैं, तो जितने candidates यहाँ पे इस video को देख रहे हैं, और जितने aspirants हैं, जिनका जो है आने वाले समय पे जमू उनिवर्सिटी में test होने जाएगा, practical वो सबी जो है, इन तमाम tool boxes को सब देख ले, title bar कौन सी होती है, कौन सी task bar है, वो test of uni assistant और फोर इसी छोटी सी publicity, चल यहाँ आगे, next slide की में बात करूं यहाँ पे, university of jamu, stage of uni assistant, stage 1, stage 2, stage 3, इस तरह से जो है effects से आपको देखने को मिल रहे हैं, चल यह आप देखिए यहाँ पे, J effects हमने दिये थे, चल रहे हैं, ठीक है, एक J effect दिया था, एक shrink का दिया था, और एक diamond का दिया था, है न, चल यह, जो तीनो effects होगे, so this is the last slide of our PowerPoint presentation, तो इस तरह से आपको presentation जो है, बनानी है, तो I hope अब जो है काफी चीज़े clear हो चुकी होगी बच्चे को, कि किस application से हम क्या ची वीडियो आपको internet and, उसके internet के बारे में जो है, और साथ ही में email and internet तोनों के बारे में जो है, मैं बताने का प्रयास करूंगा, और ट्राइ करूंगा कि कोई भी question जो है, आपका exam में छूते ना, उस accordingly, चलिए, आज की वीडियो में दीजिए मुझे इजाजत, so thank you so much for watching this video, व channel को subscribe कर लें तो कर फदर अपडेट के लिए